हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी एक और फिर से आप सभी का जोगराफिय वाला जैपूर यूटूब चैनल पर हादिक स्वागत है आज के इस सेशन में हम 12th क्लास की 2nd NCRT को कंटिन्यू करेंगे डिसकस करना इस्टार्ट करेंगे और इसमें हम भार्त लोग और अर्थ सेमिंट जूए सभी का अर्फ लूडगराफिक वथ कर देखें है और यह तो किसे जोग में माईग्रेसं के विपादी यूअर्वल्य nessa की ऑपरवास ऑपरवास की आवधराना के वारे-स्चैनल था यूटि marriage I am時 oh और नेक्स्ट हमने प्रांडर, सेकंडरी, टर्सरी और और प्रीवेस्टन किया। वार्ट ट्रेट, ची, वॉर्ट्र वेवंद्ट सिस्टम जो रूरल और उर्बन सेटलमेंट सिस्टम है और डवलपनेंट है , उनको कौनकौन से 만들어 इंपेक्ट करते हैं। यह सारी चीज़ें हमने डिसकर्स के थी तो आज हम जो हुमन जोग्राभी है इंडिया से सम्मन तो उसके बारे में डिसकर्शन करेंगे जो ट्वल्थ क्लास की है ठीक है बुगुल की पार्टी पुस्तक अब ठीक है इसमें हम बैसिकली कौन-कौन से टोपिक देखेंगे एक बार यह देख लेते हैं कि इस पुस्तक में जो टोपिक है इंडेक्स है चैप्टर की वो क्या है तो इसमें बैसिकली चार-पांच इकाईयों में इसको बांटा गया है जिसमें पहली एकाई में जन संक्या वितरण गनत्वय वर्दी और संगतन के बारे में है ठीक है यह आ परवास कितने परकार होता है किन कारणों से होता है और परवास का परिनाम क्या है यह इंडिया के पॉइंट ओफ युव से उसके बाद में जो मानु विकास हमने जो प्रिविएस NCRT में पड़ा था कि कौन से स्टेट ऑफ है कौन से स्टेट बॉटम में है और जो 22-23 की इसको भी डिस्किस करेंगे नेक्स है एंडिया के कौन से रीजन में किस टाइप की बस्तिय मिल दी है उसके बाद में बू संसाधन टा करशी ठीक है दात्विक प्रहिपालनीश भ्रवामियन तो इसके बाति खनीच और होड़ी उनके बारे में देखाएंगे ध्रुषां पेखाएंगे इन जाथा keeping इसमेड 215 जो करे मेंद्ध िसर्फरिएंगे 217 तो नेक्स्ट रहे भारत के संद्रप में नियोजन और सेत्थ पासट जी विकास यानि जो सटेमिंबर कि ड्वल्लप्मेंट इंडिया के प्रॉइट वप्यू से और नियोजन का मतलब है प्लानिंग कि के प्लानिंग इंडर्शेंस लॉप्मेंगे नियोजन अपलानिंग हो प्रोजेक्ट प्रोग्राम इस परकार से इंपोर्टन प्रोग्राम है नियोचित प्रोजेक्ट एंडिया के उनके बारे में देखेंगे तो डामदर वेली कोर्पोरेस्ट है अन्जेर का त्रहिए दोनगे उनके वाले में लिगेंगे उसके बारे में परीवयन आशनार अब इंडिया के पाइव से ट्रांस्पोर्टन का सिस्टम क्या है रोड रियल वायू और जो जेल मारग है उनके बारे में देखैंगे कम्यूनिकें तरे निगेंड मोड है ठीक है वह उसके बारे मेंम डीटेल से देखेंगे कि इंडिया कॉनसी country के साथ में maximum trade परता है इंपोर्ट करता है कॉनसी country के साथ maximum export करता है India का trade deficit क्या है ये शारी चीजे है और नेक्ष्ट है हमारा ऑन्तिम जो chapter है वह हां बोगुलिक रिख्ये में चायनित कुछ मुद्दैय inspoustनी तो इसको भी हम डेटिल से डिसक्स करेंगे तो इस बैसिक मुझ जो चेटर है 이것 में डाचेप्टर है और कौसिस करेंगे कि इसमें और जो सहर्च लेंग वैज है और जो करेंट के डाटा हे उसके पॉर्ञींट बहुशक करेंगे ठीक है तो चाहिए आज के हमारा पहला टोपिक है उसको करते हैं कि उसमें हैन्टिया की पॉपुलाशन के बारे में अब छंद सेंग और इंडिया की पॉपुलाशन हमने वर्ल्ल्ड की पर लिए थी बड़ा था एसिया में पॉपुलchemical इसके प्रसंटेज के बारे में South America और Australia के बारे में यह सारे चीज़ें डिसकस की थी अब हम इंडिया के पॉइंट आप उसे देखेंगे कि जो बारत का जंसेंकिया संगाटन है जंसेंकिया का इंडिया का मतलब है कि कौन से पोपूलेशन में पॉपूलेशन ज्यादा रहती है और कौन से एपोलेशन कम रहती है । उसके बारे में गानत्व के बारे में आध chef जहां परख्ण का मतलब है कि जहां पर चुछ जघादा होगा और डेंसिटी ज्यादा होगी यहाँ में परटिकॉलरर रीजिन की बात करें और ऑर अवर्रोली इंडिया की ग्रोथ है संगटन क्या हैarte हैं उनको मिला kere n संगटन संन्गटन की बात करें तो संगटन का का ऑऽ सक्स benefit है उसके दूरल और अर्बन जो जो population का composition है वो क्या है उसके बाद में literacy rate क्या है population की और संगटन में एक और चीज़ आती है कि जो age group है population का for example 60 year जो plus population कितना percent है 15 से 60 वर्स में जो population है वो कितना percent है और 15 वर्स से कम age के population कितनी है ठीक है तो संगटन का मतलब है composition एक बड़ी term है उसमें बहुत सारी चीज़ा include होती है ठीक है तो यह सारी चीज़े हम इस चेप्टर में discuss करेंगे ठीक है तो चलिए चेप्टर को discuss करते हैं और हमारे जो session होंगे वह maximum 20-25 मिंट-30 मिंट के होंगे इससे ज्यादा हम ज्यादा लॉंग टाइम नहीं देंगे क्योंकि चीज़ें कम टाइम में जो कम चीज़ें है इंपोर्टेंट चीज़ें हैं उनको काम टाइम पर अच्छे से हैं प्रिपेर करेंगे ठीक है तो चलिए डिसकेशने स्टार्ट करते हैं इसमें सुरुबात में बोल रहा है कि लोग किसी देश के अतियंत मैं तो पून गटक होते हैं ठीक है अब पॉपुलेशन है for example यहा साल की पॉपुलेशन वहां पर और साट से अधिक साल की पॉपुलेशन वहां पर ज्यादा है एस कंपेर टू 15 तू 59 यह जो 15 से गुंड़ाट वर्स का इस गूरूप उसमें पॉपुलेशन लगाता और गट रही है उसका करन क्या है कि जन जापान की जनम दर बहुत कम है तो अब जापान को पॉपुलेशन का लोस हो रहा है वहां पर रिसॉर्स के अनुसार पॉपुलेशन है नहीं यानि की अंडर जो पॉपुलेशन कंट्री है जापान ठीक है वहीं दूसरी तरफ इंडिया की बात करें तो इंडिया में पॉपुलेशन ज्यादा है और वो इतनी है उसके बाद में जो ग्रामिन और नगरी जनसेंगिया में जो 15-60 आयू वर्क के जो लोग हैं वो ज्यादा रहते हैं और इंडिया में जो वर्ल्ड का बोलते हैं कि सबसे यूवा देश है भार्त तो इस वज़े से इंडिया में और पॉपुलेटेट इंडिया को पॉपुलेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे होगा और वहां की जो इंडुस्ट्री है वह भी अच्छी ग्रोथ करेगी ठीक है तो इस वज़े से मैं तो कुन गटक है नेक्स्ट है कि भारत अपनी 121 क्रोड 2021 की जन्न संक्या के साथ चेन के बाद विस्व का दूसरा सगमतम बसा हुआ देस है ठीक है अब यहां पर यह 2000 क्रोड है उसके बाद में बारत की जन्न सेंग्या उत्र अपर अमयरीका आधिक और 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 मिला गेक्त है यह तीन जो कोर्डिनेंट ysseन भी अधिक जन्सख्या है बारत की अभी इसट्रेन्वेंट वेस्ट इसे पोष सकते हैं फो इसे पर कियो इस क्योंकि हम discuss करते हैं कि जो समाज में social unrest का मत्तब है कि जो अपरात की दरबढ़ती है उसके बाद में जो आनेहतिकल और समाज में बढ़ते हैं और वेल्यूज हैं इसको नहीं कर पा रहें क्योंकि चो युवा वरिक है उन पर रोजगार नहीं मिल रहा है उनको प्रोफर गाइडेंस नहीं मिल रही डायरेक्शन उस वज़े से वह क्या है कि अन्यतिकल वर्क करते हैं उसके बाद में आर्थिक समस्यां का मतलब है कि एक तो इंडिवीजुल खुद व्यक्ति को इंपेक्ट करती है यह कोई वक्ति सिक्सित है और उस इंडिया को नहीं सांट क्यों है क्योंकि इंडिया के पास इंडिया के पास इसकिल्ड वर्क है ठीक है जो व्यक्ति सिक्सित व्यक्ति है इंडिया के पास में लेकिन इंडिया उसको किसी ऐसे अच्छे काम पर नहीं लगा बारा है ठीक है तो इस वज़े से यह समझ्यां य अंतर्ण में रह रहे हैं लोगों से बसा हुआ एक सेतर है तल्यवाद दुपई सब बहुत डाइवर्स कंट्री है यहां पर पॉपॉलेशन के पॉइंट ओफ विव से देखें ठीक है दर्म के पॉइंट ओफ यू से देखें ठीक है और उसके बाद में नेच्टरल रिसोर्स आंकड़ों के स्रोत जो सौर्स है पोपॉलेशन डाटा के वह क्या है कि हमारे देश में जनसिके के आंकड़े को परती 10 वर्स बात होने वाली जनकरना द्वारा एकत्रित किया जाता है इंप्रेंट है वसके बाद में बाद की पहली जनकरना इक 501 में शंपन हुई संपन हुई अमें दो बातों क्या मतलब है कि 1800 जो बुग उतर पर population census हुआ इंडिया में वह incomplete था किने के मुलब एक अनुमान लगाया गया था और कम स्केल जो कम स्थर पर टाटा एक्ट्रेट किया गया ठीक है लेकिन जो 1881 में जो population थी इंडिया का वो एक समगर population census था और उसको ब्रोड लेवल पर गया ठीक है तो इस वज़े से इंडिया को यदि कि उसे नजाए एक्जाम में कि पर्थम जनकरना कौन सी थी तो वह होगी करिक्षिण कीजिए और इस पर दर्शा पर ट्रूप बढ़न करना करने का प्रियास की ही एक बार या cumpl लेठें परगराव उसके बाद में एफ देगेंगे यह उस पैडरवरतमें जनसे के विटरन का परतिरूप अतियन असमन ए ठीक है श cabeça म नहीं नहीं इन नहीं अनी यानिंडिया में न में पर यूपी का पस्चार के रिकाई और महाराष्रा सेटहें हैं यह आप्स तेखक यह यहां पे शरतलब करते हैं यहां पर यह आ यह रेकि सबस्प्रेख करें हैं ऊसेजड़ के रचे रिखाए मैप बोलते हैं यानि एक डोट है वो एक बिंदू है वो दो लाग जनसिंगे को परदर्शित करता है ठीक है तो अब आप इमेजिन केजिए जैसे पहले हम जो ज्यादा सकेंदरित पोपुलेशन जो एरिया है उनको देखते हैं तो इसमें पहला तो आपका जो सिंदु नदी जो नदी वह थी है जो ऑफातानतर है यहां से संद्डु नदी वेए तो यह पर जो सतलज व्याइस और रह भी नदी है उसे वाले रिजन में ठीक है पूर उसके बाद में जो ब्रंपुत्र नदी का जो मैदानी शेतर है वहां पर पोपुलेशन ज्यादा रहती है ठीक है तो वारत का जो मैदानी श्यत्रें वहाँ पर फॉप्लेशन है अच्छी का सिस्टें छर्फ मीलती है उसके बाद में जो पूर्वी और पर्ष्चिमी तीक है यहां पर फॉर्वी कौॉस्ट्व बैल्ट मेन जिए लोर्ग है प्पुर्वी तट्डीवर्थी सहतर यह 189 जाला मिल दी है Kinematis ॥ इसके बाद मैं जो इस प्र community यानि वीर जंसे के वाले रीजिन जमुकसमेरर्ण लिदिक वाला हो गया रुनचल परदेशų तो इसके बाद में थार का मुल्फ तलूर कच्करन हो गया ठीक है और जो सेंट्रल हाइलेंड वाला पॉर्शन है मद्यपरदेश का उत्रिबाग चतिश्गाड ठीक है ओडिशा का कुछ पॉर्शन ठीक है यह आपके जो आंतरिक दकन का ट्रेफ है यहां पर पोपलेशन कर से चांच कीजिए कि तमील नडू मदीपरदेश राजस्तान करनाटका गुजरात के साथ उत्रपरदेश महाराष्ट्रा बिहार पस्चिमिमंगा लुरांदरा परदेश की जन्सिया मिलाकर देश की कुल जन्सिया का 76% भाग है ठीक अब कौन-कौन से राजिये पहला तो तमील नडू मदीपरदेश राजस्तान करनाटका गुजरात उत्रपरदेश महाराष्ट्रा बिहार पस्चिमिमंगा लुरांदरा परदेश यदि इन कितने राजिये हैं यह यह जो तोटल दस राजिये हैं इंडिया में उनकी जो टोटल पॉपुलेशन मिला दें तो यद से उनमें इंडिया की 75% से अधिक पॉपुलेशन पाई जाती है ठीक है 75% से अधिक पॉपुलेशन पाई जाती है आपका कतन सही होगा नेक्स्ट है दूसरी तरफ जम्मु कस्मीर 1.04% अरुनाचल परदेश 0.84% उत्राखन 0.8 30% जैसे राजियों की जन से क्या काकार उनक इस मैप में देखते हैं रोनाचल परदेश ठीक है और हिमाचल परदेश उत्राखन यहां पर बहुत वीरल पॉपुलेशन पाई जाती है ठीक है और जो 10 इस्टेट है वो कौन-कौन से पंजाब है हरियोना है यूपी है बिहार है वेस्ट बंगाल है असम हो गया राजस्त कि अधिक समाजी आर्थिक और एतिया सी कार्कों के बीच गनिष्ट संबन्ध परकट करता है जहां तक बहुत लिकार संबन्ध हो यह एस पर स्थ है कि बूव विनयास और जल्की उपलबता के साथ जलवाई उपर मों गरोप से वित्रण के परतिरूपों का निर्दारन करत तो यहांपे देखते हैं कि उत्री मैदानी शेयतर में चाने कम लग जो महाजन पत्त काले है वहां से लगए पर प्रजान टाइम पर में सेंट्र बहुत है और उसके बाद में जो तो भी यहां पर फोड़ी हाई थी उस टाइम भी ठीक उसके बाद में जल की उपलबता अब चुंकि उत्री मेदानी परदे से वहां पर नदियां बैती है और कोस्टल बेल्ट है वहां पर जो ट्रांस्पोर्टेशन मेकनिजम अच्छा है ठीक है वाल्ड के साथ जुड़े ह तो यहां पर आर्थ एक परति रूपी है और दूसरा जल के उपलबता के बाद में जलवायू परमोग रूप से वित्रन को परभावित करता है निर्दारित करता है तो मैदानी शेतरों में हमें पता है कि सम परकार की जलवायू बाई जाती है ना तो टेंपरेचर दवल्प हो रही है वहीं पर मरुस्तली से परके बात करें तो वहां पर कपर करेंगा तेंपरेचर ऐक्स्टीम लावल पर चला जाता है और और वहां पर आंधी दूपान आते रहते हैं जो जलकी उपलबता है वह भी एन्यवाइव सब्सक्राइब हें ब्रिडम सोरूप हम परस्चिमी कुछ राजियों के अपैक्सा उच्छतर है यानि कौन-कौन से रिजन उत्री मैदानी सहतर डेल्टा त्ट्टी जो मैदानी सहतर है वहाँ पर जनसें के हैं वह किस अपैक्सा दिक रहती है मद्यवार्त के आंत्रिक जिल्डे और उसके बाद में हिमाले उत्री पूर्वी और परस्चिमी कुछ राजियों के अपैक्सा उच्छतर रहता है फिर भी सिंचाई के विकास राजस्तान कनीज और उज्जय संसा दिनकी उफलपता जारकंड परिवेंजार के विकास प्राइ परिवेंजार के डेजर्ट में यहां पर इंद्रागा दिन्यार आ गई है तो यहां पर जल की उफलपता हो गई तो यहां पर दिरे दिरे पोपुलेशन का जो संकंदर है वो बढ़ रहा है ठीक है दूसरी तरफ क्या बात बोली है कि नेक्स्ट बोली है कि जो संसादनों की परिवेंजार का विकास मानुबस्ती के परती रूप परिवेंजाल तंतर का विकास ओध्योगी की करण और नगरी करण है ठीक अब यह सारी चीजें हमने 12th क्लास के न्सी आटी जो हमने जो इसके पड़ा था और उसमें हमने वर्ल्ड पूपलेशन पड़ा था उसमें पड़ा था कि जो पॉपलेशन रिच और विरल जन्सें के सेतर है उनको कौन-कौन से कारक परभावित करते हैं तो यह सारे का कर्सी का उद्विकास उद्वावित कि हमने जो नियोलितिक पिरिएड में एक्रिकल्च्रल रिवल्योशन पड़ा था उसके बाद में हिमने इस ताई रूप से सेटलमेंट बनाए और रहने लगे तो दीर दीर कोई नदी के किनारे रहते थे तो बाद में वहां पे एक परिवेंट तरना का उद्विकास उद्विकास और नगरी करण हम बढ़ते हैं कि जो विक्सित दैस है उनमें नगरी करण का प्रोसेस है वो इंड्रस्ट्रियल डियोल्योशन के बाद में शुरू हुआ है ठीक है तो यह एक इमपोर्टन मैजर्टर है पोपुलेशन का जो संगटन है उसको डिसाइड करने का कि किस रिजन में पॉपुलेशन ज्यादा रहेगी जहां पर इंडुस्ट्री होगी वहां पर पॉपुलेशन ज्यादा ग्रोव करेगी ऐसा देखा गया है कि बात के नदिये मेदानों और 30 पर्देशों 30 सेत्रों में इस पर्देश सदेव पर्देश रहे हैं यानि जो कोस्टल बैल्ट है और जो नदी गटी शतर है महां पर जैसे जा रहती है यहदे पी इन पर्देशों में जमीन और जल जैसे प्राकरतिक शंसादनों में उपियोग के करण निमन करण हुआ है फिर भी मानुबस्ति के आरंबिक विकास आस्वर और दिल्ली, मॉंबई और कॉलकाता, बैंगलूर, पुने, एमदाबाद, चन्नाई और जैपूर, नगरी सेतर ओद्यों की विकास, और नगरी करण के करण बड़ी संक्या में, ग्रामिन और नगरी परवाचियों को आकरसित कर रहे हैं, और इसलिए इन सेतरों में जंसेक्या का उच्छ संक्यादरन पाया जाता है, ठीक है, कहने को में यह जो सिटीज है, पर इसलिए, गुंबई, कॉलकाता, बैंगलूर, पुने, एमदाबाद, यह क्या है कि माइग्रेशन को अपनी और खिंचती है, ठीक है, जो पुल और पुस फेक्टर पढ़ा था हमने, तो यह पुल फेक्टर का काम करती है, ठीक है, पुल फेक्टर का काम क्यों करती है, क्यों कि यहां पे, एज्यूकेशन के पॉइंट और वियू से, हेल्थ के पॉइंट और वियू से, रोजगार के पॉइंट और वियू से, अच्छी मानुए दसाएं के पॉइंट और वियू से, यह रोजगार प्रोवाइड करवाती है और जो मानुदसाइं है जिवन पो बहतर बनाने की वो सभी यहां पे मिलती है तो इस वज़े से इन राजियों में पॉपुलेशन हाई रहती है जैसे दिल्ली है बुंबई है तो महाराष्टा में ज्यादा रहेगी कोलकता है तो वेस चौनैयोग को से घ्यादग गया है नेक्स्ट है नगरियर कर अपड़ रही है और आकर सित कर रहें है नेक्स्ट आइछज्ञ्से क्या का गनात हुओ ठेक अब को सभ़िए की देंसीटी के बारे में बात करें तो विजöग्रापिक c att देंसीटी है और्धमक्य के टेंसीटी कैसे मैज़र करते हैं, उनके फोर्मूले क्या होते है क्षूराइट एन्डी जैसे करते हैं मात्रमर् verd उदार है उसको कैसे निकालते हैं Radhia क्या होती है दनात्मक वर्दी क्या गौती ए तो ये सारी चीज़ीं प्रिवियस99 के वेलद ले गलस के उच्य लिसक conference की दिसकर की वहाँ पे कर ली थी ठीक है तो इसमें जाल जाहिए नीटा rarely जाया जाता है यह कि कोई भूह लेक क्षल पर जन्संक्या का मैं वकृति उससें रहते हैं टीक है तो इसको दिस्क्या का गन prophण चित्र इंडिया में किस सेटर को हम नगर बोलेंगे उसके उसमें यह पैरमेटर डिसाइड किया गया था उसमें दो तीन बाते पड़ी एक तो वहां पर जो मिनिसिपल कॉर्पोरेशन होना चाहिए कंटॉनमेंट वोड हो या नॉटिफाइड टाउन एरिया प्लान ठीक है वह उसके पांच हजार से अधीक हो किसी भी चाहिए और चौता आफ हमने बढ़ता था कि पॉपलेशन 400 वरक किलोमेटर से ज्यादा होनी चाहिए किसी भी चाहिए तो यह जो पॉपलेशन डैन्सिटी का मतलब है कि कोई भी गोगोलिक सेटर है और उस बोगोलिक सेटर में कितनी जनस तो उसके point of view हम density को include करते हैं नेक्स्ट है कि इसमें अब दूसरी चीज़ यह है कि कोई भी जैसे for example इंडिया की बात करें तो इंडिया में इस वाले रीजन में population ज्यादानी शयतरे उसके बाद में जो जमू कस्मीर और लदा के वहांपे कम देख रहे हैं राजस्टान में तो इसका मतलब है कि हम इंडिया की ओर और पॉपूलेशन डेंसिटी निकाल लेंगे तो इन सभी सहत्रों को keine चाहिए वह संग्स के नरड में ज्यादा हो या वीरल जंसें के वाले हो लेकिन पर्टिकुलर इसटायट की बात करेंगे ठीके राजस्तान की बात करेंगे तो अदलग निकल लेगे टो इसमें बुमी के संद्रभ में जंसे किस्तानिक वित्रन को बैहतर टंग से समझनाय में स पर्ति वेक्ति वर किलोमेट्र है थीक है नहीं विकत पचास फरसों में दो इस दो वेक्ति वर किलोमेटर से अधिक की उत्रोतर वर्दी होई तो यहां बे दो ताइब की की क्योंसन बनते हैं एक तो आप से 2021 का पूछ लेंगे या आप से 1901 का पूछ लेंगे या दूसरा स्टेटमेंट बैस्ट क्योंसन पूछ लेंगे कि 1901 से 2021 के बीच में बारत में कितना पूपूलिशन डेंसिटी बड़ा है तो वह आपका 2021 परती वर किलोमेटर से अधिक है अब परिसेश्ट के में दर्साय के आंकड़ों आंकड़े दैस में जंसे के गनतों की इस्तानिक बिंता का अबास कराते हैं ठीक है यहां पर एक इंडेक्स दे रगी है कौन सी है एक अधिक है इंडेक्स यहां पर मिली नहीं है ठीक है देख लाएंगा आगे मिलेगी तो यहां पर है कि अरुना चल पर देश में सब से कम 17 वेक्ति परती वर किलोमेटर है यह लाइन इंपोर्टेंट है करें सतरा वेक्ति हरोनां चल पर देश में सब्सके क्लिवार्यिक्क से लेकर दिल्ली की राष्ट शंचर्णव किलोमेटर तक होती जाइए और इमेजिन के बाद में ऊतरी बार्त के राजियों में सबसे जएदा है बिहार में उसके बाद में नेक्स्ट है यूपी स्वरी वेस्ट बंगाल और तीसरे नंबर पर यूपी ठीक है बिहार में हैं 1102 और वेस्ट बंगाल है उसमें 1035 और उत्र परदेश में 835 यह तीन इस्टेट है इंपोर्टन याद रखना नेक्स्ट है असम गुजरात आंध्रा परदेश हरियाना जारकंड ओडिशा में मद्य जंसे के गनतों पाये जाता है हिमाले परदेश के प्रवतिय परदेश में जंसे के गनतों पाये जाता है अब एक वारे इसम वाले गाटी सेत्र को चोड़ दें और तिरपुरा को चोड़ दें तो मेगाले में अभी कम है रुदाचल परदेश में कम है यहां पर नागालेंड है मनीपूर है मिजोरम है यहां पर पोपुलेशन करने को कम मिलेगी आपको ठीक है उसे परकार जंसे का गनतों जैसा कि पहले के अनुछेदों में चर्चा की चाचुकी है एक असोधीत माप है कुल कर्सिक भूमी पर जंसे के दबाओ के संद्रब में मानो भूमी अनुपात के बहतर परिग्यान के लिए काईक और कर्सी गनतों को ग्याद करना चाहिए जैसे बारत के विशाल कर्सी जंसे के अवले देश के लिए साव तक है अब एक तो हमने पॉपुलेशन जो इंडिया का जो जंसे के गनतों था उसको दो तरह से निकालते हैं पहला तो है बोगलिक जंसे के गनतों ठीक है उसमें क्या है कि पूरे तो यह पोगलिक शेतर के अदार पर अब दूसरे जंसे के गनतों का एक डाटा है वह कर्सी जंसे के अगादार पर इंडिया का जो टोटल एरिया है वो इतना है ठीक है और उसमें से इमेजिन कीजिए इस इतने पॉर्षन में एग्रिकल्चर की जाती है इस वाले रिजन मे तो अब जो एकरी काल वाले रिजन में लोग रह रहे हैं और बाहर भी एकरी काल्चर pressures ऽे बाहर भी लोग तो रह रैंए ठीक है उनको भी इंक्लूट प्तलू लोड से जो नेट्स लगतीर है इंडिया का तो जो 20 वर क्लोमेटर का जो एरिया है उसमें मान लेते हैं कि population रहती नहीं है पॉपोलेशन तो रहती है लेकिन उस वहले रिजन में एग्री कल्चर नहीं होती है तो बात आपको समझ में आ गई होगी तो इसमें है कि काईक गनतव क्या है कि कुल जन संक्या बटा निवल करसी सेथर उसको निकालता है ठीक है और दूसरा है करसी गनतवे यानि कुल करसी कि यह तो जो इसको निकालता है उसको निकालता है कुल कर्स जनसेक्या को अनुपात में नेवल कर्सी जो सहतर है वो कितना है तो उसके पॉइंट ऑफ से निकालते हैं करिश जयन सेक्या में कर सकते हैं, तो प्रामरी एक्टिव इंफूल होते हैं उनको धेदा करशी작 कर्षी गनतों के कीका सब्सक्रा केनों यहां पर यहां से करें गार्त coração ऐसे सब्सक्राइब सब्सक्रा अरूना शाल परदिये सब्सक्राइब यहां पर च्रब खोट और यह इस्टेट दिख रहे हैं उसके बाद में जो उत्राकंड है हिमाचल परदेश है लदाक और जमुकस्मीर वाला रीजन है राजस्तान गुजरात मद्यपरदेश चतीश कर्ड और डिशा आंद्रापरदेश और यहां पर त्यलंगाना भी है और महराष्ट्रा है और गोवा है करनाटा का यह रीजन है पूरे उसके बाद में 401 से 800 की बीच में जन से क्या अब 401 से 800 की बीच में पहला तो आपका तमिलनाडू हो गया ठीक है दूसरा आपका चार खंड हो गया तीसरा हरियना और पांचवा चोता है जो पंजाब हो गया उसके बाद में 801 से 1200 के बीच में जन से क्या अगनत्व है उत्रप्रदेश बिहार वेस्ट बंगाल केरल और पुंडुचरी ठीक है पुंडुचरी का माहे यनम और जो यह वोगलिक से तरे उसक को कितने वर्गों में डिवाइट किया होई तो यह यह चैसे क्या कि यह चैसारी और ने डिसकेस कि और ने जन से क्या कि वर्दी के बार में डिसकस करेंगे ठीक है तो चलिए आज के इस सेसन में है थैंक्यू